इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
क्या चीन Taiwan पर हमला करने वाला है? क्या चीन तीसरे वर्ल्ड वॉर की शुरुआत करने वाला है? क्या चीन जो है वो Taiwan के लिए अमेरिका और Japan के साथ साथ नेटो कंट्रीज से भी भिड़ने के लिए तैयार है? नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, चीन और Taiwan के बीच जो तनातनी शुरू हुई है वो चरम पर पहुंच चुकी है। Taiwan के नए प्रेसिडेंट ने हाल ही में Taiwan की आजादी की बात की तो चीन ने इसका जवाब देते हुए तीन दिनों के मिलिट्री एक्सरसाइज को अंजाम दे डाला, जिसमें उसकी नेवी और एयरफोर्स ने Taiwan को चारों तरफ से घेर लिया था। तो सवाल उठता है कि क्या चीन की एक्सरसाइज वाकई खतरे की घंटी है या फिर यह पहले की तरह ड्रैगन की बंदर घुड़की है? ये जानने की कोशिश करेंगे कि वन China पॉलिसी पर जोर देने वाले चीन के लिए Taiwan पर हमला करना फायदे का सौदा साबित होगा या फिर इसका अंजाम जो है वो उल्टा भी हो सकता है।
ये तस्वीरें देख रहे हैं आप, ये चीन के सोर्ड 2024A ड्रिल की तस्वीरें हैं। चाइनीज नेवी के warships, fighter planes, rocket launchers, चीन ने इस ड्रिल में अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। और सबसे बड़ी बात ये कि ये ड्रिल Taiwan की घेराबंदी करके की गई। इस तस्वीर को देखिए, इस तस्वीर में आपको जो लाल घेरे नजर आ रहे हैं वो चाइनीज नेवी की घेराबंदी है। देखिए कैसे इस ड्रिल में Taiwan को चारों तरफ से घेर लिया गया था। तीन दिनों तक चली इस ड्रिल में ऐसा लग रहा था कि चीन वाकई Taiwan पर कभी भी हमला कर सकता है। Taiwan के डिफेंस फोर्सेज ने भी इसके लिए कमर कस ली थी। चीन ने अपने इस ड्रिल सोर्ड 2024A को Taiwan के लिए punishment एक्सरसाइज करार दिया है। चीन का ये ड्रिल कितना बड़ा होगा इसका अंदाजा आप इसमें शामिल नेवल वेसल्स और एयरक्राफ्ट से लगा सकते हैं। इस एक्सरसाइज में चीनी नेवी के 15 शिप्स, चीन के कोस्ट गार्ड के 16 जहाज और 42 एयरक्राफ्ट्स का इस्तेमाल किया गया। चीन ने ऐलान किया है कि जब तक Taiwan की आजादी की बात होती रहेगी तब तक पीएलए का इस तरह का एक्शन भी जारी रहेगा।
चीन की इस ड्रिल ने दुनिया को डरा दिया था। अमेरिका, Japan के अलावा फिलीपींस, मलेशिया, ब्रुनेई सबकी नजरें Taiwan पर टिकी थी। Taiwan के साथ साथ अमेरिका और Japan ने भी जवाबी हमले की तैयारी शुरू कर दी थी।
लेकिन चीन पर इसका कोई असर नहीं हुआ।
Taiwan स्ट्रेट में चीन के मिलिट्री ड्रिल ने अमेरिका को बेचैन कर दिया। उसने फौरन फिलीपींस सी में मौजूद अपना aircraft carrier USS Ronald Reagan को Taiwan की तरफ रवाना कर दिया। Japan ने भी Taiwan की तरफ पड़ने वाले अपने खाली द्वीपों पर डिफेंस फोर्सेस को तैनात कर दिया। लेकिन चीन ने अपने इस ड्रिल से बाहरी फोर्सेस को भी चेतावनी दे डाली।
चीन के इस ड्रिल और ड्रिल के बाद दिए गए उनके बयान इस बात की तरफ साफ-साफ इशारा कर रहे थे कि वो Taiwan को लेकर कितने रिजिड हैं। ना तो उसे Taiwan का अलग देश बनना बर्दाश्त हो रहा है और ना ही अमेरिका, Japan और दूसरे देशों का इस विवाद में कूदना। इसलिए वो Taiwan से जुड़ी कोई भी पॉलिटिकल या स्ट्रैटेजिकल घटना के बाद इसी तरह रिएक्ट करता है।
आपको याद होगा US house speaker Nancy Pelosi साल 2022 में Taiwan गई थी। तब भी चीन भड़क उठा था और उसने Taiwan के आसपास मिलिट्री ड्रिल शुरू कर दी थी। चीन की आर्मी हर कुछ महीनों में Taiwan पर हमले का एनिमेशन वीडियो जारी करती है। इस वीडियो को देखिए, इसे पीएलए की ईस्टर्न थिएटर कमांड ने रिलीज किया था। इसमें चीन की आर्मी, एयरफोर्स और नेवी का एक साथ Taiwan पर मिसाइल अटैक दिखाया गया है। इस वीडियो को भी पीएलए की ईस्टर्न कमांड ने ही जारी किया है। इसमें यह बताने की कोशिश की जा रही है कि कैसे चीन की नेवी और एयरफोर्स एक साथ Taiwan को घेरकर हमला कर सकती हैं। यानी चीन और Taiwan के बीच ये चलता रहता है। लेकिन खतरे की घंटी दिसंबर 2023 में जब सैन फ्रांसिस्को समिट में आए चीन के President शी जिनपिंग ने अमेरिकी President जो बाइडन को सीधे तौर पर यह कह दिया कि चीन Taiwan को अपने में मिलाकर रहेगा। इतना ही नहीं, जिनपिंग ने तो साल 2027 की डेडलाइन भी बाइडन को बता दी थी।
ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। ये चीन के President की अमेरिकी President को सीधी धमकी थी। हालांकि जिनपिंग ने यह भी कहा था कि चीन की प्राथमिकता इसे शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने की है, लेकिन इससे इस बात का अंदेशा तो बढ़ गया कि चीन Taiwan पर डायरेक्ट अटैक भी कर सकता है।
एनबीसी की यह खबर 28 मई यानी कल की है। यह खबर बता रही है कि कई एक्सपर्ट्स का दावा है कि चीन की सेना Taiwan गवर्नमेंट की इमारतों पर एक घंटे के अंदर ही कब्जा कर सकती है और ये इतनी जल्दी होगा कि अमेरिका को रिस्पॉन्स करने का मौका तक नहीं मिलेगा। चीन पिछले कई सालों से अपने ईस्टर्न एरिया के मिलिट्री और एयर बेसिस को अपग्रेड कर रहा है। इससे भी चीन के इरादों की झलक मिलती है।
अब फिर उसी सवाल की तरफ लौटते हैं कि क्या वाकई चीन Taiwan पर अटैक करेगा? दोस्तों, चीन कोई भी कदम उठाने से पहले अपने नफे नुकसान के बारे में ठोक बजाकर जांच करता है और पक्का होने पर ही वो आगे बढ़ता है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि वो Taiwan पर कब्जा करना चाहता है, लेकिन सवाल यह है कि इसके लिए वो यानी कि चीन कितनी बड़ी कीमत अदा करने को तैयार है।
सीएनएन की 1 जून 2022 की रिपोर्ट देखिए, लिखा है चीन के पास ताइवान पर कब्जा करने की ताकत तो है, लेकिन इसके लिए उसे बहुत ज्यादा खूनी कीमत चुकानी पड़ेगी। US नेवल इंस्टीट्यूट ने 2 मार्च 2023 को पेंटागन के ऑफिसर्स के हवाले से एक खबर पब्लिश की थी। इसमें भी दावा किया जा रहा है कि ताइवान पर अटैक करने में होने वाला खर्च चीन के कदम रोक देगा। 23 फरवरी को द डिप्लोमैट ने अपनी रिपोर्ट में यह दावा किया कि ज्यादातर एक्सपर्ट्स इस बात पर सहमत हैं कि चीन ताइवान पर हमला नहीं करेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि क्यों ऐसा माना जा रहा है कि चीन ताइवान पर हमला नहीं करेगा। द डिप्लोमैट की यह खबर स्वीडिश नेशनल चाइना सेंटर की रिपोर्ट के आधार पर तैयार की गई है। तो आपको सीधे वो रिपोर्ट ही दिखाता हूं। ये रिपोर्ट बता रही है कि ताइवान पर चीन के हमले का खतरा तो बढ़ा है, लेकिन चीन के सामने न केवल अमेरिका और दूसरी अलाइड कंट्रीज की फोर्सेस होंगी, बल्कि इस लड़ाई से उसकी अर्थव्यवस्था पर भी गहरा असर पड़ेगा। अब लोवी इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट दिखाता हूं। इस रिपोर्ट को ईस्ट वेस्ट सेंटर होनोलुलु के सीनियर फेलो डेनी रॉय ने तैयार किया है। इस रिपोर्ट का टाइटल है why China remains unlikely to invade Taiwan, यानी चीन के ताइवान पर हमले की आशंका क्यों नहीं है। इस रिपोर्ट में डैनी ने बताया है कि मॉडर्न वॉरशिप्स, कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स और मिसाइल से लैस होने के बावजूद बीजिंग इस बात के लिए आश्वस्त नहीं है कि उसका हमला कामयाब ही होगा, और उसकी वजह है अमेरिका और जापान की सेना का रेजिस्टेंस।
इस बात में कोई दो राय नहीं कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो अमेरिका और जापान खुलकर ताइवान के साथ आ खड़े होंगे। अमेरिका ने तो ताइवान को फाइटर जेट से लेकर दूसरे तमाम हथियार भी दिए हैं, इसमें एयर डिफेंस भी शामिल है और, और भी बहुत कुछ है। इसके साथ साथ उसने कई वॉरशिप्स इस रीजन में पहले से ही तैनात कर रखे हैं जो वॉर सिचुएशन में ताइवान के लिए शील्ड का काम करेंगे। इसके साथ साथ चीन को अमेरिकी मिसाइल्स, सबमरीन्स, माइंस, ड्रोन्स, यहां तक कि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का सामना भी करना पड़ेगा। इसमें जापान का मिलने वाला साथ उसके लिए और मुसीबत खड़ी कर देगा। ये बात चीन भी अच्छी तरह से जानता है, इसलिए वो इतना बड़ा रिस्क उठा ले, फिलहाल तो ऐसा नहीं लगता।
अब आपको institute for the study of war की एक रिपोर्ट दिखाता हूं। यह रिपोर्ट इसी महीने 13 मई को पब्लिश हुई है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि लड़ाई के अलावा चीन ताइवान को अपने साथ लाने के लिए और क्या कर सकता है। यह रिपोर्ट बता रही है कि ताइवान पर अटैक में चीन के सामने सबसे बड़ा खतरा अमेरिका है। अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो यह हमला पूरे पैसिफिक रीजन में एक बड़ी लड़ाई में बदल जाएगा, जिसे झेल पाना चीन के लिए मुश्किल होगा। रिपोर्ट बताती है कि चीन अभी तो ताइवान को आंखें दिखाता रहेगा और हमले की धमकी भी देता रहेगा, लेकिन साल 2028 के आसपास वो ताइवान के साथ एक पीस अग्रीमेंट भी कर सकता है। काउंसिल फॉर रिलेशंस ने तो एक रिपोर्ट भी तैयार की है जो चीन के ताइवान पर हमले के तरीकों और उसके नतीजों के बारे में समझा रही है। यह रिपोर्ट बता रही है कि अमेरिका और जापान की सिक्योरिटी के अलावा भी चीन का ताइवान पर कब्जा करना बहुत मुश्किल है।
इस रिपोर्ट में बताया गया है कि ताइवान पर हमला करना एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और कॉम्प्लेक्स मिलिट्री ऑपरेशन होगा, जिसमें लैंड, एयर और सी पावर के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक और साइबर वॉरफेयर को सिंक्रोनाइज करना होगा। काउंसिल फॉर रिलेशन की इस रिपोर्ट ने इस हमले में सबसे बड़ी चुनौती ताइवान स्ट्रेट को बताया है। रिपोर्ट के मुताबिक इस स्ट्रेट में वेदर कंडीशंस अक्सर खराब रहती हैं। मानसून के दो सीजन की वजह से चीन को हमले के लिए कुछ ही महीनों का समय मिल सकता है और अगर उस दौरान भी चीन ने हमले की प्लानिंग की तो उसे अपने लाखों सैनिकों और लड़ाई का सामान ताइवान ले जाने के लिए हजारों जहाजों की जरूरत पड़ेगी और इसमें हफ्तों का समय लगेगा। अगर चीन की फौज ताइवान स्ट्रेट पार भी कर लेती है तो ताइवान में केवल कुछ ही डीप सी पोर्ट हैं जहां चीन के बड़े जहाज पहुंच सकते हैं और उस हालात में ताइवान खुद अपने डीप सी पोर्ट को तबाह कर चीन की फौज का रास्ता मुश्किल कर सकता है। ताइवान का ईस्ट और वेस्ट कोस्ट भी हमले के लिए सही नहीं है। समंदर उथला है और चीनी फौज को किनारे तक आने के लिए छोटी बोट्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जहां उन्हें ताइवान की डिफेंस लाइन के हमले झेलने पड़ेंगे। ताइवान पहाड़ों और जंगलों से घिरा है। ऐसे में अगर चीन की फौज वहां पहुंचती भी है तो ताइपे और दूसरे शहरों में घुसने के लिए उसे पहाड़ों और जंगलों को पार करना होगा, जहां उनके इंतजार में ताइवान की फौज खड़ी होगी। अब एक और बड़ी बात, चीन के लिए ताइवान में अर्बन वॉरफेयर भी बहुत भारी पड़ सकता है। मान लीजिए कि चीन की सेना या तो जंगलों और पहाड़ों को पार कर ताइवान के शहरों में घुस गई या फिर एयर ड्रॉप से उसने अपने कमांडोज वहां उतार दिए, तो वहां भी उन्हें कड़े प्रतिरोध का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि ताइवान ने इसकी तैयारी पहले से की हुई है। उसने अपने सिटीजन्स को अर्बन वॉरफेयर के लिए पुख्ता ट्रेनिंग दी है।
तो चीन की आर्मी, नेवी और एयरफोर्स भले ही कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना हो, लेकिन ताइवान को जीतना उसके लिए लोहे के चने चबाने जैसा होगा। इसके अलावा हमले की वजह से अमेरिका समेत दुनिया भर के देशों को, देश जो हैं वो सैंक्शन लगा देंगे, तो चाइना को सैंक्शंस भी झेलने पड़ेंगे। चीन की इकॉनमी की हालत वैसे ही खस्ता है, उसका इंटरनल और एक्सटर्नल जो डेट है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। देश में बड़ी-बड़ी कंपनियों ने अपने शटर गिरा दिए हैं। बेरोजगारी दर इतनी पहुंच चुकी है कि चीन ने उसका डेटा पब्लिक करना बंद कर दिया है। ऐसे में अगर लड़ाई छिड़ती है तो चीन की इकॉनमी पर इसकी दोहरी मार पड़नी तय है। अंतर्राष्ट्रीय पाबंदियां उसकी अर्थव्यवस्था का दम निकाल देंगी, क्योंकि लड़ने के लिए तो पैसे चाहिए ना भाई, और बाद में लड़ाई के बाद भी संभलने के लिए भी पैसे चाहिए। ऐसे में चीन ताइवान पर अटैक करने की गलती करेगा, फिलहाल तो ऐसा नहीं लगता, लेकिन देखिए चीन तो चीन है, वो कब कहां कौन सी चाल चल दे इस बात का अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है। इसलिए चीन से हमेशा सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि वो चीन है। तो दोस्तों, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए, और जिन दोस्तों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है भाई कि चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकॉन जरूर दबाइए भाई, ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच जाए। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।